आवास में गुर्जर आरक्षण आंदोलन के mahapanchayat National Highway संख्या 8 जाम किया गया है और जाम करने का लिया फैसला। आसपास के गांव को भी दी जाएगी जिम्मेदारी। ये बड़ी खबर इस वक्त आ रही है ajmer से, जहां पर Mangliawas में गुर्जर आरक्षण आंदोलन की mahapanchayat National Highway संख्या 8 जाम करने का लिया फैसला। आसपास के गांव में भी दी जाएगी जिम्मेदारी। ये बड़ी खबर इस वक्त आ रही है। आपको बता दें कि National Highway 8 को जाम करने का फैसला लिया गया है mahapanchayat करने के बाद, और यह भी कहा गया कि आसपास के जितने भी गुर्जर गांव हैं उनको भी जिम्मेदारी सौंपी जाएगी और वहां पर भी सड़कों को अवरुद्ध किया जाएगा, जाम लगाया जाएगा। यह बड़ी खबर इस वक्त सामने आ रही है। कहा जा रहा है कि ajmer में mahapanchayat हुई है गुर्जरों को लेकर और गुर्जर समाज की तरफ से यह फैसला लिया गया है कि National Highway संख्या 8 को जाम किया जाएगा। मनवीर हमारे साथ है लाइव। मनवीर, क्या कुछ, चूंकि पीलूपुरा में तो देखा ही गया रेलवे ट्रैक पटरी को जाम किया गया, लेकिन अब यहां पर कहा जा रहा है कि National Highway को जाम करने के लिए mahapanchayat बुलाकर फैसला लिया गया। अपडेट क्या है, तैयारी कैसी है, पुलिस प्रशासन क्या कर रहा और गुर्जर समाज की तरफ से क्या कुछ कदम उठाए जा रहे हैं? अब
देखिए, सबसे पहले मैं आपको नज़ारे दिखाना चाहूंगा। जो तमाम गुर्जर नेता हैं वो mahapanchayat स्थल से रवाना होकर के National Highway संख्या 8 पर पहुंच चुके हैं और ये ऐलान कर दिया गया है कि National Highway संख्या 8 को पूरी तरीके से जाम कर दिया जाएगा। ये जाम सांकेतिक होगा या अनिश्चितकालीन होगा, अभी इस बात की जानकारी प्रेस को नहीं दी जा रही है। लेकिन जिस तरीके की तैयारी जो कमेटी का गठन किया गया था और उसमें जो वार्ता हुई है उससे साफ तौर पर यही जाहिर हो रहा है कि ये जो जाम है यहाँ पर लंबा चल सकता है। इस जो कमेटी का गठन किया गया था mahapanchayat उसमें इस बात को तय किया गया कि जो आसपास के गांव हैं वो इस जाम की पूरी जिम्मेदारी का निर्वहन करेंगे। यहाँ पर कम से कम 100 से 200 लोग एट ए टाइम हमेशा मौजूद रहेंगे। उनके खाने पीने की जो व्यवस्था है वो जो स्थानीय आसपास के गुर्जर बाहुल्य गांव हैं उनके माध्यम से की जाएगी। इसी के साथ अगर प्रशासनिक व्यवस्थाओं की हम बात करते हैं तो पुलिस का जाब्ता, जैसा कि हम सुबह से लगातार इस बात को कह रहे हैं कि एडिशनल एसपी किशन सिंह भाटी खुद इस पूरी mahapanchayat की निगरानी में यहाँ पर मौजूद थे। पर्याप्त संख्या के अंदर जाब्ता जो है वो यहाँ पर मौजूद था। लेकिन कहीं ना कहीं लग रहा है कि पुलिस और प्रशासन देखो और इंतजार करो की नीति पर काम कर रहा है। किसी भी तरह से ये जो तमाम गुर्जर नेता हैं ये कहीं उग्र ना हो जाए, सरकारी संपत्तियों को और यहाँ से गुजरने वाले वाहनों को किसी तरह का नुकसान न पहुंचाए, इस नीति के तहत ही ये निर्णय लिया गया है। जैसा कि साफ तौर पर नजर भी आ रहा है कि इनके साथ में किसी भी तरह की वर्तमान में सख्ती नहीं की जाएगी। लेकिन इसी के साथ में जो निगरानी है वो लगातार यहाँ पर की जा रही थी। पर्याप्त संख्या के अंदर जाब्ता मौजूद है और पूर्व में जो स्थानीय प्रशासन की तरफ से रोड मैप तैयार किया गया था उसमें इस बात की आशंका थी कि अगर ये रोड जाम का फैसला लेते हैं, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 8 को जाम करने की कोशिश करेंगे तो जो वाहन है उनको वैकल्पिक रास्तों से निकाला जाएगा ताकि किसी तरह की अव्यवस्था उत्पन्न न हो। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो भारी पुलिस बल है उसको भी अब हाईवे पर पहुंचा दिया गया है। कोशिश लगातार स्थानीय प्रशासन की यही है कि समझाइश के माध्यम से इस जो जाम है इसको सांकेतिक रखा जाए और कुछ ही देर के लिए जाम हो और उसके बाद में जाम को खुलवा लिया जाए। लेकिन ये आने वाला समय तय करेगा कि ये जो जाम है ये सांकेतिक होता है या फिर ये जाम यहाँ पर स्थायी रूप से तब तक लंबा चलता है जब तक कि किरोड़ी सिंह बैंसला किसी निर्णय पर नहीं पहुंचते, सरकार के साथ में कोई समझौता नहीं हो जाता और कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला का जो संकेत है वो उनको नहीं मिल जाता। जी,
बिल्कुल सही आपने कहा, जरा इनसे बातचीत करिए एक बार, देखिए क्या वाकई में प्रदेश के किन किन हिस्सों में इसी तरीके से mahapanchayat करके जाम करने की तैयारी, क्योंकि 7 जिलों में पहले से ही धारा 144 लगी हुई है और इस तरीके से इकट्ठा होकर जाना, क्या पुलिसिया कार्रवाई का डर नहीं है?
सरकार लगातार धारा 144 की बात कर रही है, रासुका लगाने की बात कर रही है और ऐसी स्थिति में आज की mahapanchayat में यह निर्णय की रास्ता जाम कर दिया जाएगा।
देखिए, ये शांतिपूर्वक आंदोलन हो रहा है और गुर्जर समाज की जो जायज मांग है और कर्नल साहब जो वहाँ पर आरक्षण को लेकर के लंबे समय से लड़ाई लड़ रहे हैं, यहाँ का गुर्जर समाज भी पूरा कर्नल साहब के साथ है और हम सब लोग किसी भी प्रकार की कोई हिंसा नहीं कर रहे हैं और बिना किसी हिंसा के यहाँ पर जो गुर्जर समाज के लोग हैं अपने आरक्षण की मांग कर रहे हैं। इसमें किसी प्रकार की कोई संपत्ति को नुकसान नहीं पहुंचाया जा रहा है और ये अपनी हक की लड़ाई के लिए, आरक्षण के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं।
mahapanchayat में लगातार गुर्जर नेता भी इस बात को कह रहे थे कि आम जनता को कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए।
बिल्कुल,
क्या आरक्षण का रास्ता केवल रेल मार्ग और राष्ट्रीय मार्गों को जाम करके ही निकल पाएगा?
देखिए,
कोई समझाइश की या कोई समझौते की वो?
गुर्जर समाज सभी 36 कौम का सम्मान करता है, सभी कास्टों का सम्मान करता है, लेकिन हमारे हक की लड़ाई के लिए हमारे बेहतर लोग शहीद हुए समाज के, हमारे जो इस समाज की लड़ाई है वो हक हमें मिलना चाहिए।
तो देखिए आशीष, सीधे तौर के ऊपर इन लोगों का साफ तौर पर कहना है कि ये जो लड़ाई है ये आरक्षण की लड़ाई है, एक हक की लड़ाई है। हमारा सीधा सवाल इनसे था कि क्या आम जनता की परेशानी के मद्देनजर कोई ऐसा निर्णय नहीं लिया जाना चाहिए कि जिससे आम जनता को परेशानी नहीं हो?
हाँ
शांतिपूर्ण आंदोलन की बात जरूर की जा रही है, लेकिन
मनवीर, एक बार हिम्मत सिंह बैंसला गुट को लेकर भी इनसे सवाल पूछिए, चूंकि सरकार से वार्ता हुई, एक समझौता पत्र भी तैयार हुआ, कई बिंदुओं को लेकर बाकायदा लिखित में सरकार ने दिया, क्या वो समझौता पत्र इनके लिए कोई मायने नहीं रखता है?
देखिए नौरज जी, एक बार फिर बात करना चाहूंगा, हिम्मत सिंह बैंसला ने सरकार के साथ में बातचीत की, समझौता भी हुआ, क्या वो समझौता मान्य नहीं?
देखिए, ये आंदोलन केवल कर्नल किरोड़ी सिंह जी बैंसला कर रहे हैं और लंबे समय से कर्नल साहब ही हमारे संयोजक है, तो जो कर्नल साहब से बात करनी चाहिए ऐसे समाज के किसी और व्यक्ति को बुला करके, बाकी यहाँ।
मनवीर, तो गंभीर सवाल खड़ा होता है कि गुर्जरों गुर्जरों के हित को लेकर ये लोग सड़कों पर हैं या कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला की लीडरशिप को लेकर?
पर सारा गुर्जर समाज कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला के साथ है और हम सब लोग चाहते हैं कि आप कर्नल साहब से बात करें और कर्नल साहब ही हमारे आरक्षण के नेता हैं।
और देखिए, ये गुर्जर समाज के हित को लेकर के सड़कों पर हैं या निर्देश को लेकर सड़कों पर हैं, ये सवाल जरूर महत्वपूर्ण हो जाता है।
हाँ।
लेकिन ये जानना भी महत्वपूर्ण हो जाता है कि आज के इस आंदोलन में एक तरफ जहां भारतीय जनता पार्टी ओबीसी मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश बढ़ाना की सक्रियता देखी जा रही है, तो वहीं पर इस बात को भी रेखांकित किया जाना बेहद महत्वपूर्ण है कि कांग्रेस के तमाम नेता, चाहे हम बात महेंद्र सिंह गुर्जर की कर लेते हैं, नौरत गुर्जर जो खुद ajmer नगर निगम में नेता प्रतिपक्ष के रूप में रहे उनकी कर लेते हैं, हरचंद हाकला की कर लेते हैं, ये तमाम चेहरे ऐसे हैं जो कांग्रेसी नेता के रूप में भी अपनी पहचान को रखते हैं।
जी।
लेकिन आज इनका भी एक स्वर में ये कहना है कि जो आंदोलन होगा वो कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला के नेतृत्व में होगा और जो कुछ भी समझौता हिम्मत सिंह के नेतृत्व वाली कमेटी के द्वारा किया गया है वो इनको मान्य नहीं है। तो कहीं ना कहीं समझा जा सकता है कि समाज का जो दबाव है इन तमाम गुर्जर नेताओं के ऊपर कितना हावी है और यही दबाव शायद इस बात के लिए इनको सड़कों तक लेकर के आया है। mahapanchayat में भी इस बात की सुगबुगाहट रही थी कि जो आंदोलन है वो सांकेतिक हो सकता है, शांतिपूर्ण तरीके से हो सकता है, लेकिन क्योंकि समाज के युवाओं का ये दबाव इनके ऊपर तमाम नेताओं पर रहा कि आखिरकार इनको ये निर्णय करना पड़ा और अब ये National Highway संख्या 8 पर अपनी मौजूदगी को दर्ज करवा रहे हैं।
जी।
National Highway संख्या 8 को जाम करने की जो घोषणा उस संघर्ष समिति की समन्वय समिति में हुई, उसकी पालना के लिए तमाम लोग अब सड़कों पर हैं। जी
तो ये लोग कहां अड्डा मारेंगे, कहां बैठेंगे, क्या रात भर रुकने की पूरी व्यवस्था करनी की तैयारी है या जब तक बातें नहीं मान ली जाएगी तब तक ये सड़कों पर रहेंगे या कुछ घंटे बाद यहां से चले जाएंगे? चूंकि एक तरफ रेल पटरी तो बाधित है ही।
देखिए आशीष, हमने इस बात को जानने की कोशिश की इन तमाम नेताओं से, लेकिन इनका साफ तौर पर कहना था कि बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो रणनीतिक रूप से फिलहाल गोपनीय रखी जा रही हैं। किस स्थान के ऊपर जाकर के ये लोग जाम लगाएंगे, कितना लंबा ये जाम होगा, तमाम तरह की व्यवस्थाएं कैसे और कहां से होंगी, ये सारी चीजें ऐसी हैं जो आने वाले समय में ही पता चल पाएंगी। फिलहाल इनका जो जोर है वो केवल इस बात पर है कि किसी भी तरीके से हाईवे को जाम कर दिया जाए।
जी।
प्रशासन जिस तरीके से समझौतावादी रुख अपना रहा है, साफ तौर पर देख सकते हैं कि जो पुलिस का जाब्ता है वो पर्याप्त रूप से यहाँ पर मौजूद है, लेकिन कहीं ना कहीं उनको भी निर्देश का इंतजार है और ये जो निर्देश है कब आता है, कैसे आता है, क्या समझौते का इंतजार किया जाएगा और या फिर कोई जो सख्त कार्रवाई है पुलिस की तरफ से हमको देखने को मिलेगी। ये तमाम सवाल ऐसे हैं जो भविष्य के गर्भ में छुपे हुए हैं। इंतजार करना होगा कुछ क्षणों का और उसके बाद में जो तस्वीर है वो पूरी तरीके से साफ होगी। लेकिन इतना जरूर कहा जा सकता है कि अब ajmer में भी gurjar aarakshan आंदोलन उग्र होने की दिशा में कदमताल करता हुआ सड़कों पर साफ तौर पर दिखाई दे रहा है। तमाम जो गुर्जर हैं वो सड़कों पर निकल चुके हैं और जैसा कि हमारे सूत्र हमको लगातार जानकारी दे रहे हैं कि ये जो निर्णय हुआ है इसके बाद अब जो आसपास के गुर्जर बाहुल्य गांव हैं वहां से भी बड़ी संख्या के अंदर महिलाओं को और युवाओं को इस आंदोलन स्थल के ऊपर लाया जाएगा ताकि इस आंदोलन को लंबा चलाया जा सके। जी।
बिल्कुल मनबीर, बहरहाल ये है कि स्थिति इस वक्त बिगड़ती जा रही। धन्यवाद इस पूरी तमाम जानकारी के लिए, लेकिन आप वहां पर लगातार लगे रहिए और जैसे ही कुछ अपडेट होता है मैं आपके पास जरूर एक बार पहुंचूंगा। लेकिन बहरहाल ये हालात हैं कि अब National Highway संख्या 8 को जाम करने के लिए पंचायत करके फैसला लिया गया है, जिस पर आप देख रहे थे कुछ देर पहले कि गुर्जर समाज के लोग सड़कों पर आ चुके हैं। एक तरफ पीलूपुरा में रेलवे ट्रैक को जाम किया गया है, उधर भी लगातार आवाजाही बंद है। ऐसे में सरकार पर लगातार दबाव बनता जा रहा। लेकिन अब देखना यह है कि क्या सरकार की तरफ से बातचीत को लेकर कोई और पहल।